Good morning everyone. सबसे पहले तो आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज 26 जनवरी 2022 को भारत अपना सेवेंटी थर्ड रिपब्लिक डे मना रहा है। तो मेरी तरफ से सभी भारतवासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा है कि गणतंत्र दिवस 26 जनवरी को मनाने का क्या है कारण, तो इसी टॉपिक को हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में कि 26 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है गणतंत्र दिवस, उसके पीछे क्या कारण है। तो जाने 26 जनवरी को ही क्यों लागू किया गया था संविधान। 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू किया गया, इसके पीछे कई कारण थे। हमारा देश आजाद हो गया था 15 अगस्त उन्नीस को, लेकिन संविधान लागू किया गया 26 जनवरी 1950 को। देश स्वतंत्र होने के बाद 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने संविधान अपनाया था, लेकिन उसे लागू किया गया 26 जनवरी 1950 को। इसका एक कारण था कि सन 1930 में इसी दिन 26 जनवरी 1930 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत की पूरी तरह से आजादी की घोषणा की। 26 जनवरी 1930 को भारत ने पूरी तरह से अपनी आजादी की घोषणा कर दी थी। तो इसी को इंपॉर्टेंस देने के लिए सन उन्नीस सौ उनतीस में, अब 1930 में क्यों मनाया जाता था, सन उन्नीस सौ उनतीस में पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में इंडियन नेशनल कांग्रेस के जरिए एक सभा का आयोजन किया गया। उन्होंने एक सभा का आयोजन किया, इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, सन 1929 में, और जिसमें उनकी सहमति हुई, एक डिसीजन लिया गया कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है वो भारत को 26 जनवरी 1930 को डोमिनियन status का दर्जा दे। तो इसी दिन पहली बार भारत का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था 26 जनवरी 1930 को। 26 जनवरी 1930 को भारत का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था पहली बार। और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आजादी मिलने से पहले 26 जनवरी को ही स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता था। 26 जनवरी 1930 से 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच में भारत अपना स्वतंत्रता दिवस 26 जनवरी को ही मनाता था। और 26 जनवरी 1930 को एक महत्वपूर्ण दिन था, क्योंकि 26 जनवरी 1930 को पहली बार भारत ने अपना स्वतंत्रता दिवस मनाया था। उसी दिन को इंपॉर्टेंस देने के लिए 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू किया गया और 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में घोषित किया गया था। तो यही एक मेन कारण था कि 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। और अब बात करते हैं कि इसमें कितने सदस्य थे, कितने सदस्यों ने संविधान को बनाया था। तो टोटल 308 सदस्य थे जिन्होंने संविधान को बनाया था।
आज जो हमारा जितने भी कार्य होते हैं हमारे देश में, वो संविधान के अनुसार होते हैं। जो भी कार्य होंगे संविधान में, संविधान के अनुसार होते हैं। और जो संविधान का मसौदा था वो किसने रखा था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने। उन्हें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने संविधान का मसौदा रखा था और उन्हें भारतीय संविधान के वास्तुकार के रूप में जाना जाता है। Architect of Indian constitution is known as doctor Bhimrao Ambedkar. Doctor Bhimrao Ambedkar को जाना जाता है भारतीय संविधान के वास्तुकार। तो इसी कारण जो मेन यहाँ पे था कि 26 जनवरी 1930 को भारत ने पहली बार स्वतंत्रता दिवस मनाया था, इसी दिन को इंपॉर्टेंस देने के लिए 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू किया गया और 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस घोषित किया गया। तो यही मेन कारण था 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाने का। So that's all in this video. If you like this video then share with your friends and don't forget to subscribe my channel.